माताओं बहनों, Kutch की जिस धरती पर आपका आगमन हुआ है, वो सदियों से Nari Shakti और सामर्थ्य की प्रतीक रही है। यहां मां आशापुरा स्वयं मातृशक्ति के रूप में विराजती है। यहां की महिलाओं ने पूरे समाज को कठोर प्राकृतिक चुनौतियां, सारी विपरीत परिस्थितियां, उसके बीच जीना सिखाया है, जूझना सिखाया है और जीतना भी सिखाया है। जल संरक्षण को लेकर Kutch की महिलाओं ने जो भूमिका निभाई, पानी समिति बनाकर जो कार्य किया, उसे अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं ने भी सम्मानित किया है। Kutch की महिलाओं ने अपने अथक परिश्रम से Kutch की सभ्यता, संस्कृति को भी जीवंत रखा है। Kutch के रंग, विशेष रूप से यहां का हैंडक्राफ्ट, इसका बड़ा उदाहरण है। ये कलाएं और ये कौशल अब तो पूरी दुनिया में अपनी एक अलग पहचान बना रहा है। आप इस समय भारत की पश्चिमी सीमा के आखिरी गांव में हैं, यानी Gujarat का हिंदुस्तान की सीमा के आखिरी गांव है। उसके बाद कोई जनजीवन नहीं है, फिर दूसरा देश शुरू हो जाता है। सीमावर्ती गांवों में वहां के लोगों पर देश की विशेष जिम्मेदारियां रहती हैं। Kutch की वीरांगना नारियों ने हमेशा इस दायित्व का भी बखूबी निर्वहन किया है। अब आप कल से वहां हो, शायद जरूर आपने किसी न किसी से सुना होगा, 1971 का जब युद्ध चल रहा था, 1971 में युद्ध में दुश्मनों ने भुज के एयरपोर्ट पर हमला बोला, एयरस्ट्रिप पर बम वर्षा की और हमारी जो हवाई पट्टी थी उसको नष्ट कर दिया।
ऐसे समय, युद्ध के समय एक और हवाई पट्टी की जरूरत थी। आप सबको गर्व होगा, तब Kutch की महिलाओं ने अपने जीवन की परवाह न करके रातों रात एयर स्ट्रिप बनाने का काम किया और भारत की सेना की लड़ाई के लिए सुविधा बनाई थी। इतिहास की बड़ी महत्वपूर्ण घटना है। उसमें से कई माताएं बहनें आज भी हमारे साथ, अगर आप जानकारी लोगे तो उनकी आयु बहुत ज्यादा हो गई, लेकिन फिर भी मुझे भी उनसे कभी बार मिलकर के बातें करने का मौका मिला है। देखिए, महिलाओं के ऐसे असाधारण साहस और सामर्थ्य की इस धरती से हमारी मातृशक्ति आज समाज के लिए एक सेवा यज्ञ शुरू कर रही है।